नश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे इस चैनल में जिसका नाम है सही गाड़ी मैं हूँ श्रंगार और आज मैं वापस आपके लिए दो गाड़ियों का कंपेरिजन लेकर आया हूँ एक गाड़ी है हुंड़ाई क्रेटा और एक है महिंद्रा एक्स सब्सक्राइब नहीं किया है तो बने रही है अंतक हमारे साथ और देख रही है इस वीडियो को लेकिन इससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाकर करके सब्सक्राइब का बटन दबाईए ताकि इस प्रकार के वीडियो आगे भी आपको मिलते रहे हैं शुरुआत करना चाहूंगा दोस्तों प्राइस से क्रेटा का प्राइस जो है आपने देखा है इसमें तीन तरह के अलग-अलग इंजन आ 1.4 लिटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन यहाँ पर जो हम कंपेरेजन करेंगे वो हम XV300 के रेंज में रहकर के कंपेर करेंगे तो XV300 का जो रेंज है वो लगबग 12-13 के करीब होता है इसलिए यहाँ पर वैरियंट लिया गया है हिंडाई का क्रेटा S 1.5 पेट्रो इंजन तो हम यहाँ पर जो कंपेर कर रहे हैं वो होगा सबसे टॉप वैरियंट एक्सवी 300 का यह है दोस्तों बारा लाग अठाइस हजार रुपए में डवल्यू एट ऑप्शनल एम्टी अब क्या अंतर इन दोनों में देख लेते हैं एंजन की बात करें क्रेटा का एंज लगे होए होते हैं महिंद्र एक्सवी 300 की बात करें तो 1.2 लिटर का टर्बो पैट्टोल इंजन यहाँ पर लगा हुआ है इसका डिस्प्लेस्मेंट होता है 1197 CC यह एंजन तीन सिलेंडर इंजन होता है मतलब क्योंकि डिस्प्लेस्मेंट भी काम है तो एंजन के सिलेंडर की पावर देता है 3600 रपीम पर साथी जो टॉर्क प्रोडिस कर सकता है मैक्सिमम यह 4500 आर्पिम आपको टार्क देता है दोस्तों 144 नियोटन मीटर का 4500 रपिम पर इतना ज्यादा अगर आप रिवालूट करेंगे तब आपको एक टॉर्क मिल पाएगा मतलब अगर आप ज् 902 HP की पावर यह गाड़ी 5000 रपिम पर ही आपको दे देती है साथी सिर्फ 2000 रपिम से गाड़ी मैक्सिमम टॉर्क आने 2000 न्यूटन मिटर का टॉर्क टॉर्क करती है फरक क्या है जहां पर आप एक मान के से लिए पहाड़ी चड़ रहे हैं क्रेटा है एक्सवी 300 है आप क्रे मैलेज दोनों गाड़ियों का लगबक 17 के आसपास मिलने वाला है यह तो हैने की बात कंपनी प्रवाइड कर रही है बट एक्चुल लेखेंगे तो भाई 14-15 का मैलेज दोनों गाड़ियां फ्रेंट वील ट्राइपर आधारित हैं दोनों गाड़ियों का जो ट्रांसमिशन है पूरा ट्रांसमिट किया जाएगा पावर फ्रेंट वील्स को खींचते हुए चलेगी पूरी गाड़िको ट्रांसमिशन सिस्टम जो है क्रेटा के इस वेरियंड में आपको मैनुवल मिलेगा च्छाएगर के साथ आपको चेंज करने हैं गुद से एक्षिवी 300 में AMT मिल मिलेगा आपको स्पोर्ट मोट की अवेलेबिलिटी होगी एक्षिवी 300 में डायमेंशन में काफी फर्क आ जाता है लेंथ वाइस देखेंगे तो सब 4 मीटर में एक्षिवी 300 आती है 3,995 mm लेंथ है जबकि यहां से 30 cm जादा लंबी क्रेटा होगी 4,300 mm इसका लेंथ होता है तो cgc बात है cabin area आपको leg room जो है जादा बढ़िया मिल जाएगा क्रेटा के अंदर wheelbase में थोड़ी कमी बताना चाहूंगा दोस्तों wheelbase में दोनों ही गाड़ियां बराबर होती क्रेटा का 26 mm का wheelbase होता है xv300 का 26 mm का होता है मतलब leg room इतना भी जादा क्रेटा में आपको नहीं मिलने वाला है और जितने अच्छे से आप क्रेटा में बैठ सकते हैं उतनी अच्छे से xv300 में भी बैठ पाएंगे height बराबर है width में भी जादा अंतर नहीं है लगबग 2-3 cm का फरक आता है boot space की capacity में अंतर है क्योंकि xv300 में देखे wheelbase बढ़ाया गया है इसका मतलब cabin area थोड़ा जादा दिया गया है तो boot space बहुत कम मिलता है दोस्तों 257 लीटर का boot space मिल जाता है यह जोटी सी एक जो है negative बात हो जाती है इस गाड़ी के बारे में कि boot space बहुत कम दिया गया है क्रेटा में 433 लीटर का boot space मिलता है काफी अच्छी बात है डायमेंशन की बात करें है तो थोड़ी exterior भी देख लेते हैं अब क्रेटा क्या provide करती है आपको देखिए हम ज्यादा high level पर नहीं जा रहे है हम mid variant की बात करें यहां पर sunroof की availability क्रेटा में तो नहीं रहती है दोस् देखने नहीं मिलेगा लाइटिंग की बात करें तो क्रेटा में हाँ पर डियारल भी नहीं दिए गया है लेकिन एक्सवी 300 इस्प्राइजरी में आपको LED डियारल दे देती है fog lamps दोनों गाडियों में available है फ्रेंट में लेकिन एक्सवी में पीछे की तरफ भी fog lamps अविलेबल है headlight जो होते हैं दोनों गाडियों में halogen projector head lamps मिलते हैं आपको automatic होते हैं या अपने आप चालू हो जाएंगे अंदेरा होने पर follow me home head lamps होते हैं अधेरे में आपने गाड़ी बंद कर दिये तो गाड़ी के lights आपको थोड़े देर चालू उपके रस्ता दिखाएंगे tail lights LED होते हैं दोनों गाड़ियों के cabin में lamp अविलेबल है headlight height adjuster है power windows सारी होती है one touch up and one touch down का option क्रेटा में नहीं मिलेगा किसी भी seat के लिए जबकि xv300 में आपको driver seat के लिए चीज मिल जाएगी turn indicators outside rear view mirror के उपर अविलेबल है rear defogger है rear wiper मिल जाता है exterior door handle आपको body color के मिलेंगे साथ ही बताना चाहूंगा दोस्तो automatic climate control मिल जाता है अब यहाँ पर crate आपको single zone देती है महिंद्र xv300 में dual zone मिलता है मतलब driver और co driver जो है अलग-अल में यह बिलती हो गई कि रियर रेस इवेंट ने दिया दो डियोल जो जो उन्होंने AC में किया उसको करने के अपक्षा अगर पीछे रियर रेस इवेंट्स भी दिये जाते तो काफी better होता क्रेटा में रियर रेस इवेंट्स अविलेबल है जिसकी वैसे गाड़ी को cool होने म पार्किंग कैमरे की बात करें तो दोनों गाड़ियों में पार्किंग कैमरा अवेलेबल है गाइडेंस के साथ पार्किंग सेंसर दोनों गाड़ियों में रियर में लगे हुए है एक्सीवी 300 में सामने की तरफ भी पार्किंग सेंसर लगे हुए है cruise control मिल जाता है इस price range में दोनों ही गाड़ियों में आपको headlight अगर चालू रह गया है तो उसका reminder आपको मिल जाएगा बात करें अगर entertainment की तो यहाँ पर जो है दोस्तों दोनों ही गाड़ियों में touchscreen display मिलता है android auto और apple carplay connectivity है GPS navigation आप कर पाएंगे speaker लगे हुए है छे दोनों ही गाड़ियों में MP3 playback steering mounted control voice command का भी feature मिल जाता है fabric seats हैं आपको एक क्रेटा में मिलती है महिंदर xv300 में leather की seats मिलती है dual tone interior दोनों गाड़ियों का देखने मिलेगा 8 way में adjustable seat होगी driver की और co driver के लिए six way adjustment होगा brakes की बात करें tires की बात करें तो देखिए क्रेटा की इस variant में आपको S variant में आपको steel rims मिलती है यहाँ पर cover मिलेगा alloy वाला लेकिन alloy wheels नहीं मिलेगी cover मिलेगा आपको plastic का जोकि alloy के तरह look देगा xv300 में आपको alloy wheels मिल जाती है इस price में tire size में भी थोड़ा changes है क्रेटा में आपको 205 बटा 65 आर 16 याने सोला इंच के alloy wheels के उपर 205 mm चोड़े डायर मिलेंगे तो देखिए क्रेटा दो airbag के साथ आती है xv300 साथ airbag के साथ आती है साथ ही बताना चाहूंगा कि दोस्तो क्रेटा को मिले हुए चार स्टार सेफटी के लिए जबकि xv300 को मिले हुए है फाइव इस्टार ये इंडिया की सबसे ज़्यादा safe गाड़ी है नेक्सोन से भी उपर नंबर लगता है अगर आप चानना चाहते हैं तो ये गाड़ी को चाहिल सेफटी में फोर स्टार है सबसे आदा safe गाड़ी कहलाती है ब्रेकिंग की बात करें तो देखिए anti-locking braking system electronic brake for distribution दोनों गाड़ियों में है xv300 में आपको brake assist, electronic stability program, hill hold control और traction control system भी additionaly मिल जाता है immobilizer, child safety lock तो दोनों गाड़ियों में मौझूद है तो ये दोस्तों दोनों गाड़ियों comparison जहाँ पर हमने देखा कि अगर आप इतने पैसे खर्ष कर रहे है 13-14 लाग रुपए तो अगर आपने सोचे कि बाइक क्रेटा ली जाए base variant या mid variant उससे अच्छा है कि आप xv300 पर switch कीजिए काफी अच्छी safety के साथ काफी अच्छा performance आपके यहां पर इस गाड़ी का मिल जाएगा अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बने रहे हमाज सब इस तरह से फिलाल करें इतना है धन्यमाद